क्या ऐसी कंपनियों में इन्वेस्ट किया जा सकता है जो स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं है? बिल्कुल किया जा सकता है, जिन्हें हम unlisted shares बोलते हैं। अब आप सोच रहे होंगे ये unlisted shares क्या होते हैं, तो मैं आपको बता देता हूं, इंडिया में 14 लाख से भी ज्यादा कंपनियां रजिस्टर्ड है, लेकिन सिर्फ 6000 से 7000 कंपनियां जो है स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है। बाकी कंपनियों को अनलिस्टेड कंपनी बोलते हैं और उनके शेयर्स को unlisted shares. तो अभी जो है हम unlisted shares में भी अपने पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ऐसे काफी सारे प्लेटफॉर्म है जो मार्केट में मौजूद है। मैंने यहाँ पे काफी रिसर्च किया तो मुझे जो अभी तक सबसे बेस्ट लगा है वो लगा है stakehub. तो चलिए यहाँ पे हम stakehub की वेबसाइट पे चलते हैं और इसके बारे में जानते हैं। तो वेबसाइट का जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पे आपको क्लिक कर लेना है। फिर जो है आप stakehub की वेबसाइट पे आ जाओगे, आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस जो यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे जो हम गेट स्टार्टेड बटन पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारा मोबाइल नंबर जो है हमसे मांगा जाएगा, तो हम अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे एंटर कर लेते हैं। हमारा ओटीपी यहाँ पे आ चुका है, तो मैंने यहाँ पे अपना नाम और ईमेल आईडी डाल दिया है। उसके बाद वेरीफाई ईमेल पे क्लिक कर देते हैं। तो मैंने यहाँ पे जो है ओटीपी टाइप कर दिया है। अब मैं लॉगिन बटन पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हो आपको काफ़ी बड़े-बड़े कंपनियों के नाम देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। जैसे कि देख सकते हो pharmeasy, bot, ओयो, मोतीलाल ओसवाल, ऐसे काफ़ी सारे बड़े कंपनियां जो कि बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, बट अभी तक जो है ये स्टॉक मार्केट में लिस्टेड नहीं है। तो अगर आप इन कंपनियों में इन्वेस्ट करना चाहते हो,
जिस भी कंपनी में आपको इन्वेस्ट करना है, जैसे कि मुझे यहाँ पे csk कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो मैं csk पे क्लिक कर लेता हूँ। यहाँ पे जो आपको चार्ट देखने को मिल जाता है, आप जो है एक महीने का चार्ट देख सकते हो, तीन महीने का चार्ट देख सकते हो और एक साल का भी चार्ट देख सकते हो। कंपनी यहाँ पे कैसा परफॉर्म कर रही है। ऊपर आपको जो डेप्थ का भी बटन मिल जाता है, आप कंपनी का डेप्थ में भी जा करके देख सकते हो। नीचे आपको वैल्यूएशन मिल जाती है, जैसे कंपनी का वैल्यूएशन क्या है, कंपनी के शेयर का पीई रेशियो क्या है, कंपनी की जनरल इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जिसको आप आराम से बैठ के रीड कर सकते हो। उसके बाद नीचे आपको कंपनी की फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाती है, कंपनी रेवेन्यू कितना कमा रही है, प्रॉफिट कितना कमा रही है, कंपनी का नेट मार्जिन क्या है, कंपनी का बिजनेस मॉडल क्या है, कंपनी यहाँ पे क्या काम करती है, सारी इन्फॉर्मेशन जो आपको बहुत ही डिटेल में यहाँ पे देखने को मिल जाती है, जिसके बेस पे आप अच्छे से फंडामेंटल एनालिसिस यहाँ पे कर सकते हो। ठीक है, अब यहाँ पे जो मुझे इस कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो मैं जो यहाँ पे इन्वेस्ट बटन पे क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पे फुल केवाईसी कहने के लिए किया जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे सबसे पहले जो आपको अपना पैन कार्ड पे जो नाम है वो टाइप कर देना है। सेकंड में आपको अपना पैन नंबर टाइप कर देना है और थर्ड में जो आपको 16 अंकों का जो डीमेट अकाउंट नंबर होता है वो यहाँ पर टाइप कर देना है। ठीक है, उसके बाद आपको वेरीफाई केवाईसी पे क्लिक करना है। फिर आपको जो यहाँ पे आपसे बैंक अकाउंट नंबर मांगा जाएगा तो आपको बैंक अकाउंट नंबर टाइप कर देना है। फिर आपको जो सेकंड में बैंक का आईएफएससी कोड होता है वो टाइप कर देना है। ठीक है, वेरीफाई केवाईसी पे क्लिक करना है। इतना करते आपका केवाईसी यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा। ठीक है, वापस हम csk के शेयर पे आते हैं और यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। इस कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए नीचे इन्वेस्ट वाले बटन पे हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमसे लॉट नंबर पूछा जाएगा कि आप कितना लॉट यहाँ पे खरीदना चाहते हो, तो वो लॉट सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे आपको अपना यूपीआई आईडी टाइप कर देना है जिससे आप पेमेंट करना चाहते हो। तो मैं यहाँ पे अपना यूपीआई आईडी टाइप कर देता हूँ। उसके बाद मैं कंफर्म बटन पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे मेरे यूपीआई आईडी पे रिक्वेस्ट आ चुका है, तो मैं अपने यूपीआई आईडी ऐप से जाकर के पेमेंट कर देता हूँ। देख सकते हो सेकंड में जैसे आप पेमेंट करते हो सेकंड में आपका ऑर्डर यहाँ पे प्लेस हो जाता है। अब जो पैसे हमने यहाँ पे इन्वेस्ट किए हैं उसे आप तीन तरीके से चेक करके कंफर्म कर सकते हो कि सच में आपके पैसे डिपॉजिट हुए हैं या किसी तरीके का फ्रॉड तो आपके साथ नहीं हो गया। तो देखो, सबसे पहला जो आप पेमेंट चेक कर सकते हो वो stakehub की वेबसाइट पर जाकर के चेक कर सकते हो, वहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा कि आपका पैसा यहाँ पर डिपॉजिट हो चुका है, ठीक है। दूसरा, CDSL की वेबसाइट जो भारत की ऑफिशियल डिपॉजिटरी है, हम किसी भी ब्रोकर से अगर शेयर खरीदते हैं तो वो CDSL account में ही डिपॉजिट होता है। तो आप CDSL की वेबसाइट पे जाकर के भी चेक कर सकते हो। और stakehub की सबसे अच्छी बात मुझे ये लगती है कि यहाँ पे आपको सेम डे डिलीवरी देखने को मिल जाता है। जैसे कि आज मैंने यहाँ पे शेयर खरीदे हैं तो शाम को सात बजे से लेकर के आठ बजे के बीच हमारे CDSL account में यहाँ पे पैसा दिखने लग जाता है, ठीक है। तीसरा चेक कर सकते हो, जैसे कि आपने जो सोलह अंकों का डीमेट अकाउंट नंबर डाला था, जैसे कि अप स्टॉक का डाला था या ग्रो का डाला था, तो मैंने जो यहाँ पे ग्रो ऐप का डाला था, तो यहाँ पे जो मैं ग्रो ऐप में जाऊँगा, अकाउंट इन्फॉर्मेशन में जाऊँगा और जो डीमेट रिपोर्ट होता है उसको निकालूंगा। तो यहाँ पे जो अड़तालीस घंटे बाद आप चेक करोगे तो अड़तालीस घंटे बाद आपके डीमेट रिपोर्ट में भी ये शेयर आपको देखने लग जाएगा, ठीक है।
तो अब हम बात कर लेते हैं stakehub के प्रॉज एंड कॉन्स की। यहाँ पे हमें अच्छी चीज़ें क्या देखने को मिल जाती हैं, क्या कमियां हमें देखने को मिल जाती हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं प्रॉज की। यहाँ पे हमें देखने को मिल जाता है फ्लैट चार्ज। चाहे आप एक हज़ार रुपये के शेयर्स खरीदो या एक लाख के, यहाँ पे आपको सिर्फ डेढ़ सौ रुपये का फ्लैट चार्ज देना पड़ता है, जिसमें सारे टैक्सेस और फीस इंक्लूड है। अगर हम बात करें अदर ब्रोकरेज की, तो वहाँ पे आपको जितने ज़्यादा इन्वेस्ट करोगे उतने ज़्यादा ब्रोकरेज चार्ज जो है आपको पे करना पड़ेगा। दूसरा, यहाँ पे आपको देखने को मिल जाता है सेम डे डिलीवरी। जिस दिन आप अपने पैसे को यहाँ पे इन्वेस्ट करोगे उसी दिन जो आपके शेयर्स है वो आपको डीमैट अकाउंट में यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। ये बात stakehub को बाकी सबसे अलग बनाती है। तीसरा, यहाँ पे अगर आप अनलिस्टेड कंपनियों में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो यहाँ पे आप सिर्फ 2000 से या फिर 2500 से अपनी इन्वेस्टमेंट शुरू कर सकते हैं। अगर हम किसी अदर ब्रोकर प्लेटफॉर्म की बात करते हैं तो वहां पे आपको मिनिमम दस हजार रुपये तो अनलिस्टेड कंपनियों में इन्वेस्ट करना ही पड़ेगा। अब हम बात करते हैं इनके कॉन्स की। तो सबसे पहला जो डिसएडवांटेज मेरे को ये लगा कि इनकी अभी ऐप मौजूद नहीं है, बट मैंने यहाँ पे इनके कस्टमर केयर से बात की तो उन्होंने मुझे कहा कि कुछ ही दिनों में जो इनका ऐप है वो लॉन्च यहाँ पे होने वाला है। दूसरा, इन्वेस्टमेंट ऑप्शन, इनको यहाँ पे और भी इन्वेस्टमेंट ऑप्शन डालने चाहिए थे, जैसे कि म्यूचुअल फंड हो गया या स्टॉक हो गया एक्सेट्रा।
तो दोस्तों stakehub का यूजर इंटरफेस की बात करते हैं तो मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया क्योंकि वो बहुत ही ज़्यादा ईजी टू यूज़ है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने जाना कि stakehub की मदद से कैसे हम अनलिस्टेड शेयर में इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आप लोग को पसंद आया होगा, तो वीडियो को आप लोग जरूर से लाइक कर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।